राजिस्तान के अजमेर इस्दित क्वाजा मुनेदिन चिष्टी की दर्गा को हिंदू मंदिर बताने वाली याचिका पर 27 नवेंबर को कोट में सुनवाई हुई याचिका को निचली अदालत ने स्विकार कर लिया है साथ ही कोट ने मामले से जुड़े सबी पक्षिकारों को नोटिस जारी करते हुए पाथ दिसंबर को अगली सुनवाई की तारिक दी है सूत्रों की रिपोर्ट के मुताबिक हिंदू सेना नाम के संगठन से जुड़े विश्न गुप्ता ने याचिका दायर की थी इसमें दरगा में हिंदू पूजास्तल होने का दावा किया गया है मामले को लेकर 27 नवेंबर को सीविल जट सीनियर डिविजन मन मोहन चंदेल की बेंच ने सुनवाई की कोट ने याचिका को स्विकार कहते हुए दरगा कमेटी अलपस अंख्यक मंत्राले बाठते पुरंतत्त्त्त्त्त्त्त्त कारेले को नोटिस जारी करने का आदेश दिया है ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए